नमस्कार, गुरुवार की सुबह स्वागत है आप सभी का Power Breakfast में। आपके साथ मैं हूं नेहा। आइए देख लेते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से आज थर्सडे के सेशन के लिए हमारे बाजारों के लिए कैसे संकेत आ रहे हैं। तो गिफ्ट निफ्टी बयालीस अंक मजबूत है, बाईस हजार पचास के करीब है। डाउ फ्यूचर्स में हम फ्लैट टू नेगेटिव ट्रेड होता हुआ देख रहे हैं। nasdaq फ्यूचर्स में भी बिल्कुल सपाट सा ही ट्रेड हो रहा है। एशियन मार्केट्स में कुछ मजबूती जरूर दिखाई दे रही है। जापानीज मार्केट निके दो सौ पैंसठ अंक ऊपर है। बाकी जितने मार्केट भी खुल रहे हैं वो है तो सपाट वैसे, लेकिन कुछ पॉजिटिव टेरिटरी में ही खुलने की यहाँ पर प्रयास हो रहा है। सोना चांदी बिल्कुल सपाट है, दबाव में है। कच्चे तेल में आई है फिर से रिकवरी। क्या कुछ हुआ अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में, इक्विटी कमोडिटी स्पेस पे कहाँ रखनी नजर, आइए जान लेते हैं। मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं। Deep, welcome back. I hope you had a good holiday.
Absolutely, बिल्कुल। हम्म
इस बीच अमेरिकी बाजार तो नए कीर्तिमान दिखा रहे हैं, तो क्या कुछ हुआ है, कौन से ट्रिगर्स पे रखनी नजर, जरा बता दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म अच्छे मूड में बाजार एंड गुड टू सी की you know आप थोड़ा छोटा सा ब्रेक लेते हैं बट बाजार अपना मूड माहौल पूरा मेंटेन करते हैं।
मेंटेन करके रख।
थोड़ा उतार चढ़ाव होता रहता है बट एसेंशियली जैसे आपने बताया कोई परेशानी नहीं है। गिफ्ट निफ्टी आपका बाईस हज़ार के ऊपर सस्टेन कर रहा है, अच्छे मूड में है, वहाँ पर भी आपको कोई परेशानी नहीं आती हुई दिख रही है। एशिया के बाजार से भी आपको ठीक ठाक संकेत आते हुए दिख रहे हैं। चीन पर रखिएगा नज़र, ऑफ कोर्स आने वाला हफ्ता उनकी छुट्टी रहेगी, बट उससे पहले आज कुछ अहम डेटा आने वाले हैं, स्पेशली इनका इन्फ्लेशन डेटा बस कुछ ही देर में आता होगा। पिछले कुछ महीनों से डिफ्लेशन का ट्रेंड दिख रहा है, तो देखते हैं इस बार क्या इन्फ्लेशन डेटा वापस नेगेटिव टेरिटरी में आता है कि नहीं, और स्पेशली लंबे ब्रेक से पहले अगर ऐसा डेटा आता है तो देखते हैं बाजार उस पर क्या रिएक्ट करेंगे, बट वहाँ पर आपको रखनी चाहिए नज़र। जैसे आपने बताया ग्लोबल बाज़ारों से वैसे कोई परेशानी नहीं है, अमेरिकी बाज़ारों से शानदार संकेत आ रहे हैं। थोड़ा मंडे के दिन हमने देखा था लड़खड़ाए थे बाजार, उसके बाद वापस बढ़िया मोमेंटम आपको आते हुए दिख रहा है। कल एक अच्छी तेज़ी दिखी है डाउ में, डेढ़ सौ अंकों का उछाल आपने आते हुए दिखा है, बट डाउ से ज़्यादा ब्रॉडर मार्केट का एक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, स्पेशली S&P 500 जो 5000 के कागार पर आपको खड़े हुए दिख रहा है। कल 5000 से 5 अंक नीचे ही बंद हुआ, दिन की ऊंचाई पर बंद हुआ। 5000 का स्तर ऑलमोस्ट छू लिया था कल के ट्रेडिंग सेशन में, 0.1 पॉइंट से इन्होंने मिस किया है, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप कह ही सकते हैं राउंड ऑफ अगर आप करें तो 5000 का स्तर छू लिया था, बट फिर भी एक तरह से वो लेवल आना इस पर बाकी है। बट लाइफ हाई पर S&P है, बहुत ही बढ़िया ब्रॉडर मार्केट आउट परफॉर्मेंस आपको आती हुई दिख रही है। और S&P फ्यूचर्स अगर आप इस समय देखेंगे तो ऑलरेडी 5000 के स्तर के ऊपर है, तो आज शाम का एक्शन जो होगा अमेरिकी बाजारों में वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। आईटी यहाँ की लीडरशिप बरकरार है, थोड़ा बीच में यहाँ पर भी उतार चढ़ाव बना रहता है, बट एसेंशियली बहुत ही बढ़िया आउट परफॉर्मेंस है। जो पिछले साल की आउट परफॉर्मेंस थी वो इस साल भी आपको दिख रही है। कल के दिन में भी आपने देखा आईटी सेमीकंडक्टर यहाँ पर अच्छा एक्शन था, एक परसेंट का उछाल आया है। nasdaq कॉम्पोजिट एक बार फिर से रिकॉर्ड क्लोजिंग हाई पर आपको आते हुए दिखा है, तो वहाँ से कोई परेशानी नहीं आ रही है। मेटा, माइक्रोसॉफ्ट, एनवीडिया जैसी कंपनीज में बढ़िया एक्शन आते हुए दिखा है। एक और सेमीकंडक्टर डिजाइनिंग फर्म है आर्म, कल वहां पर करीब तेईस परसेंट की रैली आई, तो इस सेक्शन से बढ़िया कंट्रीब्यूशन आपको आते हुए दिख रहा है। कुछ और नतीजे भी थे जिस पर बाजार ने रिएक्ट किया। फोर्ड कंपनी के नतीजे कल आए थे, छह परसेंट शेयर उछला था मार्केट ट्रेडिंग में। डिज्नी के मजबूत नतीजे आए हैं, बट पोस्ट मार्केट यहाँ पर आपको शार्प रिएक्शन दिख रहा है, छह परसेंट पोस्ट मार्केट में ऊपर है, तो आज शाम को यहाँ पर रिएक्शन आते हुए दिखेगा। बॉन्ड यील्ड पर रखिएगा नजर, थोड़ी एलिवेटेड है, चार पॉइंट एक परसेंट के ऊपर आपको दस साल की बॉन्ड यील्ड दिख रही है। कल कुछ और फेड सदस्य के बयान थे जहां से क्लियर हो रहा है कि फेड तो फिलहाल रेट कटौती के मूड में नहीं है, तो मार्च में शायद रेट कटौती नहीं होगी, बट बाजार अब उसको ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा है उस बात पर, क्योंकि इकोनॉमी की स्ट्रेंथ पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। और इसके साथ ही हमने देखा कल एक बड़ा बॉन्ड ऑक्शन भी था, बयालीस बिलियन डॉलर का कल बॉन्ड ऑक्शन था अमेरिका में, जहां पर अच्छी डिमांड आती हुई दिखी, तो वहां से भी बाजार का थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ है। तो इक्विटी मार्केट्स पर अब बढ़ी हुई बॉन्ड यील्ड का ज्यादा इफेक्ट आपको आते हुए दिख नहीं रहा है। <clears throat> यूरोप में ऑफकोर्स कल थोड़ा कमजोर सेशन था, करीब आधा परसेंट नीचे यूरोप के बाजार बंद हुए। डॉलर इंडेक्स आपका तीन महीने की ऊंचाई से फिसला है, एक सौ चार के नीचे है। कच्चे तेल में हल्की हल्की बढ़त आ रही है, अस्सी डॉलर के आसपास आपको ब्रेंट आते हुए दिख रहा है। मिडिल ईस्ट में तनाव है, इसराइल और हमास सीज फायर के लिए तैयार नहीं है, दोनों साइड एक दूसरे के प्रपोजल्स को रिजेक्ट करती रहती हैं। अमेरिका के गैसोलीन भंडार उम्मीद से ज़्यादा गिरकर आपको आते हुए दिखे हैं, तो काफ़ी कुछ एक्शन वहाँ पर ज़रूर हो रहा है। बुलियन सुस्त है और बेस मेटल्स में थोड़ी नरमी दिख रही है चीन की लंबी छुट्टी से पहले। एग्री कमोडिटीज़ में भी मिला जुला कारोबार है, बट एसेंशियली बहुत ही बढ़िया ग्लोबल संकेत आ रहे हैं। बाईस हज़ार के ऊपर आपका गिफ्ट निफ्टी है। आरबीआई पॉलिसी से पहले हमारे बाजार अच्छे मूड में दिख रहे हैं।
ओके, चलिए, तो दमदार ग्लोबल संकेत मिल रहे हैं और जैसे कि दीप ने कहा कि ऑफ कोर्स आरबीआई क्या फैसला यहाँ पर लेता है, ये अब देखने वाली बात होगी और वो महत्वपूर्ण इवेंट हमारे लिए। धन्यवाद दीप डिटेल के लिए। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आज हमारे मार्केट में आपको क्या ट्रेडिंग रणनीति अपनानी है। इन सब पर बात करने के लिए Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंह भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सर मॉर्निंग, शुरुआत के लिए तो दमदार संकेत है सर, बट आमतौर पर आरबीआई की जब भी फैसला होता है, बैठक होती है, आप हमेशा दो टुकड़ों में दिन को डिवाइड करते हैं जहां तक रणनीति का सवाल है। आज भी ऐसे ही करेंगे sir Nifty bank Nifty?
Good morning Neha ji. देखिए, बिल्कुल संकेत तो वैसे ही है और बिल्कुल आपको दो तरीके से आज स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए। पहला ये कि पॉलिसी के पहले बाजार कैसे रह, रह सकते हैं और पॉलिसी के बाद किस तरह का एक्शन होगा। तो पॉलिसी के पहले तो संकेत काफी बढ़िया है, अमेरिका में फर्स्ट क्लास तेजी हुई है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। दूसरी ओर कल के सेशन में लोकल फंड्स की तरफ से फिर से थोड़ा हल्की फुल्की हल्की फुल्की खरीदारी हुई है। हाँ, एफ आई की थोड़ी बहुत बिकवाली जरूर हुई है, तो वो वो देखते हैं कि किस तरह का उसका एक्शन होता है। तो और अगर आरबीआई की पॉलिसी के बाद कुछ लिक्विडिटी बढ़ाने के कुछ उपाय होते हैं तो वो बाजार को थोड़ा और ऊपर ले जाने की कोशिश कर सकते हैं। अब इन सब के बीच में हमें करना क्या है, सपोर्ट लेवल पर फोकस करिए। पॉलिसी के पहले आपको जो सपोर्ट नजर आ रहा है वो है इक्कीस सात सौ पैंसठ, इक्कीस आठ सौ पैंसठ। ये सौ पॉइंट की रेंज रहेगी, मजबूत सपोर्ट। इनफैक्ट पॉलिसी के बाद भी रहेगी।
ऊपरी स्तरों पर बाईस हजार, बाईस हजार एक सौ, एक सौ पच्चीस जो है वो रेंज वो आपके लिए ऊपर की रेंज है जहां पर आपको प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिख सकती है। और बाईस हजार एक सौ पच्चीस के ऊपर निकलकर टिके, नया लाइफ हाई बनाए तो फिर निफ्टी ब्लू स्काई जोन में जाता हुआ दिखेगा। जहां तक बैंक निफ्टी का सवाल है, पैंतालीस पाँच सौ पच्चीस, पैंतालीस छह सौ पच्चीस, ये रेंज जो अभी मैं दे रहा हूँ ये पॉलिसी के पहले की है। पॉलिसी के पहले तुरंत ये सपोर्ट है, ये आसानी से टूटेगा नहीं और पॉलिसी के पहले छियालीस हजार पचास, छियालीस हजार एक सौ पचहत्तर की रेंज को भी नहीं तोड़ना चाहिए। आ, बाकी तो बड़ी रेंज पॉलिसी के बाद बन सकती है, वैसे संभावना कम है। बैंक निफ्टी भी काफी हल्का है, पोजीशन ज्यादा है नहीं, लेकिन मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में एक्शन निहार मुझे लगता है आज भी बरकरार रहेगा, वहां पर अच्छे मौके बनेंगे आपको खरीदारी करने के। सो ओवरऑल मार्केट का मूड माहौल ठीक है, ग्लोबल सपोर्ट है। अगर आज के सेशन के लिए थोड़ा सा अगर कोई नेगेटिव देखना है, ढूंढना है तो सिर्फ एक ही है कि थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग कल एफ I की तरफ से कैश मार्केट में और वायदा कारोबार में होती हुई दिखी है। अदरवाइज सारे डेटा काफी बेहतर है। जी।
Thank you so much sir, हमारे दर्शकों को दिशा देने के लिए, बताने के लिए कि क्या स्ट्रैटेजी आज के दिन अपनानी है। तो चलिए, आज आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी आने वाली है, <clears throat> उससे पहले Zee Business ने एक्सपर्ट्स के बीच में एक मेगा पोल करवाया है और उसकी पूरी डिटेल्स लेकर वरुण हमारे साथ जुड़ चुके हैं। वरुण, मॉर्निंग, बताइए।
मॉर्निंग नेहा। तो देखिए रेट के लिहाज से अगर आप देखेंगे ना तो ज़्यादा एक्शन शायद आपको आज आरबीआई पॉलिसी में नहीं देखने मिलेगा, क्योंकि आरबीआई जो है वो रेट्स में बिल्कुल भी बदलाव नहीं करने वाला। हमारे 100% पोल पार्टिसिपेंट्स जो है उनका यही मानना है कि रेट्स में कोई भी बदलाव नहीं होगा, ना ही रेट्स बढ़ेंगे ना ही रेट्स घटेंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल अब ये उठ के आता है कि क्या फेड के पॉलिसी के पहले रेट कट शुरू होगा हमारे यहाँ या बाद में होगा। और यहाँ देखिए हमारा दूसरा सवाल यही था, यहाँ पे भी 100% पोल पार्टिसिपेंट्स का कहना है कि पहले फेड रेट कट करेगा और उसके बाद ही आरबीआई जो है वो रेट्स में कटौती करेगा। तो ये कब से शुरू होगा? तो यहाँ पे हमारे पोल पार्टिसिपेंट्स 30% मान रहे हैं कि शायद जुलाई पॉलिसी से आपको रेट कट देखने मिले, 70% मान रहे हैं कि अगस्त पॉलिसी से आपको रेट कट देखने मिलेगा। सीआरआर को लेकर हमने सवाल पूछा कि वहाँ पे क्या कोई कटौती होगी, तो 100% पोल पार्टिसिपेंट्स का कहना था कि नहीं, कोई कटौती नहीं होगी। जीडीपी फोरकास्ट और इन्फ्लेशन फोरकास्ट 30% दोनों में मान रहे हैं कि कोई बदलाव नहीं होगा। 70% का मान, माफ कीजिएगा, 30% मान रहे कि बदलाव होगा, 70% का मानना है कि शायद बदलाव नहीं होगा। जीडीपी इन्फ्लेशन दोनों में, ये आप याद रखिएगा। लिक्विडिटी के इश्यूज है, हर एक बैंक ने अपने कॉन कॉल में ये कहा है। तो हमारा आखिरी सवाल यही था कि क्या लिक्विडिटी को लेकर आरबीआई कोई कदम उठाएगा? 30% का कहना था नहीं, लेकिन 70% मान रहे थे कि लिक्विडिटी को लेके आरबीआई कोई ना कोई बड़ा कदम इस बार उठा सकता है। तो रेट्स में कोई बदलाव नहीं होगा, गवर्नर साहब की स्पीच पे ध्यान रहेगी और लिक्विडिटी इस चीज पे ध्यान रखेगा, आरबीआई कुछ बड़ा लिक्विडिटी को लेके कर सकता है।
ओके, तो ऑफ कोर्स गवर्नर साहब क्या कहते हैं, किस तरह के संकेत देते हैं, क्या कमेंट्री होती है, ये तो हम बहुत शार्पली नोटिस करेंगे। धन्यवाद वरुण उस पूरी डिटेल के लिए। लेकिन हमारे दर्शकों को भी ये खास जानना जरूरी है कि मॉनेटरी पॉलिसी पर आपको सबसे बड़ी कवरेज मिलने वाली है सिर्फ Zee Business पर। आज सुबह पौने दस बजे से आपको बने रहना है Zee Business के साथ।
क्योंकि हमारे साथ एक बहुत ही भरोसेमंद पैनल जुड़ने वाला है। मार्केट एक्सपर्ट अजय बग्गा सर होंगे, ऑयस्टर कैपिटल के अतुल जोशी भी इस पैनल का हिस्सा है, सीनियर इकोनॉमिस्ट <clears throat> सौगत भट्टाचार्य और मार्केट एक्सपर्ट हेमांग जानी होंगे, एंड ऑफ कोर्स आपके चहेते, आपको जिस पर भरोसा है, Zee Business के मार्केट एडिटर अनिल सिंह भी तो होंगे ही आपकी मदद करने के लिए और पूरी तरह से इस मॉनेटरी पॉलिसी को डिकोड करने के लिए। तो जुड़ना मत भूलिएगा Zee Business के साथ पौने दस बजे से। लेकिन आइए, खबरों के दम पर और भी बहुत सारा एक्शन है, कंपनियों के तिमाही नतीजे आ रहे हैं, सारी डिटेल लेकर आशीष हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आशीष, बहुत सारे क्यू थ्री नंबर्स हैं, तो क्या एनालिसिस है अब तक की?
मॉर्निंग नेहा, देखिए सबसे पहले टाटा कंज्यूमर यहाँ पर नतीजों का इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। अच्छा, आय का आंकड़ा तो अनुमान के मुताबिक है, लेकिन मार्जिन्स पर बढ़िया सरप्राइज देखने को मिला। 14 परसेंट के आसपास एक्सपेक्टेड थे, 15.1 परसेंट देखने को मिला। मुनाफे का आंकड़ा थोड़ा सा कम नजर आएगा क्योंकि इस बार एक्सेप्शनल लॉस है इक्यावन करोड़ का। पावर ग्रिड यहाँ पर नतीजे कल तीन बजकर उनतीस मिनट पर ऑलरेडी आ चुके हैं, लेकिन क्योंकि पूरी तरीके से फैक्टर नहीं हुए हैं इसके लिए फिर से बता देता हूँ। यहाँ पर नतीजे अगर आप देखें तो अच्छी नजर आ रहे हैं, करीब तीन प्रतिशत की ग्रोथ आपको आय में देखने को मिली है, मार्जिन में बढ़त है और मुनाफे का आंकड़ा अगर आप देखें तो अनुमान से बेहतर है। तीन हज़ार सात सौ बत्तीस करोड़ का एस्टिमेट था, चार हज़ार अट्ठाईस करोड़ का आंकड़ा आया है। कमिंस इंडिया यहाँ पर भी अगर आप देखें तो नतीजे आपको देखने को मिलेंगे। मुनाफा जो साढ़े तीन सौ करोड़ का अनुमान था वो चार सौ पचपन करोड़ है। मार्जिन में आपको बढ़त देखने को मिली, सत्रह परसेंट से बढ़ जो एक्सपेक्टेड थे इक्कीस परसेंट है और कामकाजी मुनाफे का आंकड़ा भी आप देखें तो नतीजे बढ़िया ही माने जाएंगे। इसके अलावा अगर आप देखें तो जीएनएफसी यहाँ पर लगातार इस स्पेस के सभी स्टॉक्स में काफ़ी कमज़ोर प्रदर्शन देखने को मिला है। आय बाईस परसेंट घटी है, एबिटा इक्यासी परसेंट घट गया, मार्जिन जो पिछले साल सोलह परसेंट थे घटकर चार परसेंट के आसपास आ गए और मुनाफे में भी भारी सत्तर परसेंट की गिरावट है। इसके अलावा अगर आप देखें तो लुपिन यहाँ पर नतीजे काफ़ी बढ़िया माने जाएंगे और हर पैरामीटर पर किसी भी लिहाज से अगर आप देखें तो नतीजे काफ़ी अच्छे हैं। चार सौ सत्ताईस करोड़ मुनाफे का एस्टिमेट था, इसके मुकाबले छह सौ तेरह करोड़ का आंकड़ा है। मार्जिन 17.6 परसेंट एक्सपेक्टेड थे, 20 परसेंट के मार्जिन कंपनी ने रिपोर्ट किया और यूएस में जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो 24 परसेंट की देखने को मिली है, इंडिया में है 13 परसेंट की बढ़िया रेवेन्यू ग्रोथ। मणप्पुरम फाइनेंस यहाँ पर अगर आप देखें तो सभी पैरामीटर्स पर नतीजे काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन सिर्फ असेट क्वालिटी ऐसी है जो थोड़ा सा आपको निराश यहाँ पर करते हुए नजर आ सकती है, आ, क्योंकि अनुमान से थोड़ा सा ज़्यादा है। इसके अलावा अगर आप देखें तो एयूएम में सत्ताईस परसेंट की बढ़त देखने को मिली है और मुनाफे में भी छियालीस परसेंट की बढ़त है। अपोलो टायर्स यहाँ पर देखिए नतीजे अनुमान से काफ़ी बेहतर, चार सौ सत्तर करोड़ अनुमान था मुनाफे का, चार सौ सत्तानवे करोड़ का आंकड़ा है और मार्जिन का आंकड़ा भी अगर आप देखें तो अनुमान से बेहतर है।
<clears throat> चलिए, तो ये सारे नंबर्स आए जिस पर आज जब मार्केट खुलेंगे तो फोकस करेंगे, लेकिन खबरों के दम पर और कहाँ कहाँ एक्शन और, और कौन से नंबर्स आने हैं?
देखिए आज जो नंबर्स आने वाले हैं उनमें सबसे पहले अपोलो हॉस्पिटल, ग्रासिम, ये निफ्टी से आएंगे। एफएनओ की लंबी लिस्ट है, Aarti industries, Biocon, Escorts Kubota, Page industries, Ramco cements, UBL, Balrampur Chini, power finance corporation. इसके अलावा ग्यारह बजे सांगी इंडस्ट्रीज की ईजीएम है, एक्स डेट है कुछ स्टॉक्स में जहां पर आपको इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। सबसे पहले आईटीसी छः रुपये पच्चीस पैसे का अच्छा खासा डिविडेंट है, इसका एडजस्टमेंट है। जिलेट में पिचासी रुपये का, श्री सीमेंट बहुत भारी भरकम स्टॉक है, पचास रुपये से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। शाम छः बजे कैबिनेट और सीसीए की बैठक भी है। अच्छा, प्राइमरी मार्केट्स में काफ़ी बढ़िया एक्शन देखने को मिल रहा है, तो सबका सब्सक्रिप्शन का डेटा आपको बता देता हूँ। एपीजी सुरेंद्र पार्क जो फाइनल क्लोजिंग आई है, यहाँ पर आप देखिए करीब 59.66 टाइम सब्सक्रिप्शन मिला है। फर्स्ट डे था राशि पेरिफेरल्स का, तो यहाँ पर टोटल 1.09 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन मिला है। कैपिटल एसएफबी यहाँ पर आप देखिए करीब आधे गुना ये इशू भर चुका है और जना स्मॉल फाइनेंस बैंक 0.88% के आसपास का सब्सक्रिप्शन है। इंश्योरेंस कंपनीज पर फोकस रहेगा, चुनिंदा आपके सामने रखता हूँ। जनरल इंश्योरेंस का डेटा आया है जनवरी महीने का, यहाँ पर स्टार हेल्थ एंड अलाइड इसको फोकस पे रखेगा क्योंकि सबसे बढ़िया ग्रोथ है 18% की और इसके बाद है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड 14% की ग्रोथ पिछले साल के मुकाबले देखने को मिली है। मैनकाइंड फार्मा यहाँ पर खबर है कि प्रमोटर 1.62% हिस्सेदारी ब्लॉक डील के जरिए बेचेंगे, करीब पैंसठ लाख शेयर है और 1330 करोड़ में बेचेंगे, यानी 2050 रुपए प्रति शेयर के पास फ्लोर प्राइस है, 4% डिस्काउंट पर है। मैंगलोर केमिकल्स और पारादीप फॉस्फेट्स के बीच में जो है मर्जर का अनाउंसमेंट हुआ। अगर आपके पास मैंगलोर केमिकल्स के 100 शेयर हैं तो आपको एक सौ सत्तासी शेयर मिलेंगे पारादीप फॉस्फेट के। पिरामल फार्मा यहाँ पर फोकस रहेगा क्योंकि पीतमपुरा फैसिलिटी को यूएसएफडीए से 3 आपत्तियां जारी हुई हैं और अंत में केईसी इंटरनेशनल जहां पर कंपनी को 1175 करोड़ के ऑर्डर मिले हैं।
हम्म, तो ढेरों यहाँ पर ट्रिगर्स हैं, खबरों के दम पर एक्शन है, जहां आपको कमाई करने का और एक्शन देखने का भरपूर मौका मिलेगा। धन्यवाद आशीष डिटेल के लिए। आइए अब मार्केट एक्सपर्ट्स की भी राय जान लेते हैं। आनंद राठी शेयर्स के मेहुल कोठारी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मेहुल सर गुड मॉर्निंग, बहुत स्वागत है आपका। जरा बताइए कौन से सेक्टर स्टॉक्स पे आज नजर रहने वाली है?
गुड मॉर्निंग नेहा जी। देखिए आज जो दो स्टॉक पसंद है मुझे पोजिशनल बेसिस पे, आ, पहला तो आदित्य बिरला कैपिटल, ये, ये पूरे ग्रुप में A B F R L हमने फ्राइडे को आ, कवर किया था, रिकमेंड किया था बजट के टाइम, आ, जिसमें मूवमेंट देखने को मिली। अब, अब ए बी कैपिटल में भी एक ब्रेकआउट आते दिख रहा है। 185 के अराउंड इसको खरीदना है, स्टॉप लॉस रहेगा 175 का और टारगेट प्राइस रहेगा 205 का। तो पहला काउंटर तो ये हो गया। दूसरा मुझे लग रहा है कि एशियन पेंट में एक बाउंस आ सकता है, तो 2980 के आसपास ये चल रहा है, यहीं पे खरीदना है 2900 के स्टॉप लॉस से और टारगेट रहेगा 3140 का एशियन पेंट में।
ओके चलिए, तो ए नाम के दो स्टॉक्स आ रहे हैं पसंद। एबी कैपिटल में करनी है खरीदारी 205 के टारगेट के लिए और एशियन पेंट्स 2900 स्टॉप लॉस 3140 तक का टारगेट यहां पर बनता दिख रहा है। वेलकम बैक. आइए शुरुआत करते हैं एफआईआर यानी एफआई इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट से और जान लेते हैं कि फॉरेन ब्रोकरेजेस की नजर आज कहां पर है। आशीष हमारे साथ है पूरी डिटेल लेकर। आशीष मॉर्निंग, बताइए।
देखिए, सबसे पहले पावर ग्रिड ये फोकस में रखेगा, यहाँ पर सीरियस आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखे हुए हैं और लक्ष्य दो सौ इकसठ से बढ़ाकर दो सौ पिचासी कर दिया। सिटी भी खरीदारी की राय दे रहे हैं, तीन सौ का टारगेट है। टाटा कंज्यूमर यहाँ पर भी फोकस रखेगा, ओवरवेट की रेटिंग के साथ इन्होंने जो टारगेट दिया है तेरह रुपए का है, तो यहाँ पर आप फोकस करके चल सकते हैं। और साथ में नेस्ले सी एल से रिड्यूस की रेटिंग को बरकरार रखे हैं और टारगेट इन्होंने कट किया है।
ओके, चलिए थैंक यू आशीष डिटेल के लिए। और चलिए <clears throat> कमोडिटी बाजार का थोड़ा बहुत अपडेट आपको यहाँ पर दे देते हैं। वैसे तो चीन के बाजार हैं वो छुट्टियों पर जाने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम देख रहे हैं कि मेटल्स में है खासा खासा प्रेशर है, खासतौर से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कॉपर की बात करें, जिंक की बात करें तो इसमें हमें गिरावट के साथ ट्रेड होता हुआ दिख रहा है। घरेलू बाजार में भी असर दिखा है, सोने चांदी में भी छोटे दायरे का ट्रेड देखने को मिला। और कच्चे तेल की अगर बात करें तो यहाँ पर हालांकि हम देख रहे हैं इसके ठीक विपरीत कुछ स्ट्रेंथ दिख रही है, अस्सी डॉलर के पास <clears throat> ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन आपको बता दें आज है आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी, आपको Zee Business के साथ बने रहना है। सुबह पौने दस बजे से लगातार मॉनेटरी पॉलिसी की सबसे बड़ी कवरेज आपको मिलने वाली है सिर्फ और सिर्फ यहीं पर। एक बड़ा दमदार पैनल हमारे साथ होगा, Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंह भी तो होंगे ही आपकी मदद करने के लिए, डिकोड करने के लिए सारे नुएंसेस आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी के, लेकिन उन, उनके साथ होंगे जाने माने global market expert Ajay Bagga sir, Oyster Capital के अतुल जोशी, सीनियर इकोनॉमिस्ट सौगत भट्टाचार्य और मार्केट एक्सपर्ट हिमांग जानी भी इस भव्य पैनल का हिस्सा होने वाले हैं।